आज 27 मार्ज कुछ ही समय पुर्व थारत ने एक अभुद्पुर्व सिद्धी हासल कि थारत ने आज अपना नाम अंत्रिक्ष महाशक्ति स्पेस पावर की रुप में दर्ज करा दिया है अब तक दुनिया के तीन देश अमेरिका रूश और चीन को यह उपलब्दी हासिल थी अब भारत चौथा देश है जिसने आज यह सिद्धी प्राप्त की है हर हिंदुस्तानी के लिए इससे बड़े गर्व का पल नहीं हो सकता पुछी समय पूर्व हमारे वैज्ञानिकों ने अंत्रीक्ष में स्पेस में तीन सो किलोमेटर दूर एल ए ओ लो अर्थ और्बिट में एक लाईव सेटलाइट को मार गिराया है एलियो लो अर्बिट में यह लाईव सेटलाइट जो की एक पूर्वा निर्धारित लक्ष था उसे एंटी सेटलाइट ए सेट मिसाइल द्वारा मार गिराया गया है सिर्फ तीन मिनिट में सभलता पुर्वत यह आप्रेशन पुरा किया गया है मिशन शक्ती यह अत्यंत कठीन आप्रेशन था जिसमें बहुत ही उच्च कोटी की तकनीकी छमता की आवशक्ता थी वैज्यानिकों द्वारा सभी निर्धारित लक्ष और उद्देश प्राप्त कर लिये गये हैं हम सभी भारतियों के लिए यह गर्व की बात है कि हपराक्रम भारत मेही विक्सीत एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल द्वारा सिद्द किया गया है सर्वप्रथम मैं मिशन सक्ति से जुड़े सभी डियारडियों वैज्यानिकों अनुसंधान करता हूं तथा अन्यस समंदित कर्मियों को बहुत बहुत बधाई देता हूं जिनोंने इस असाधारन सभलता को प्राप्त करने में योगदान दिया आज फिर उन्होंने देश का मान बढ़ाया है हमें हमारे वैज्यानिकों पर गर्व है अंतरीक्ष आज हमारे जीवन सैली का एक महत्वपुन हिस्सा बन गया है आज हमारे पास परियाप्त संख्या में उपग्रह उपलब्द हैं जो अलग-अलग छेत्रों के विकास में अपना बहु मुल्ले योगदान दे रहे हैं जैसे क्रशी, रक्षा, सुरक्षा, आपदा प्रबंधन, डियास्टर मेनेजमेंट, संचार, कॉम्मिनिकेशन, एंटर्टेन्मेंट, टीवी, मौसम की जानकारिया, नेविगेशन, शिक्षा के खेत्र में, मेडिकल के खेत्र में, ऐसे अनेक खेत्र हैं हमारे उपग्रहों का लाब सभी को मिल रहा है चाहे वो किसान हो, मच्वारे हो, विद्यारती हो, सुरक्षा बल हो दूसरी और, चाहे वो रेलवे हो, हवाई जाहाज हो, पानी के जहाज हो, या परिचालन की कोई भी बात हो इन सभी जगह उपग्रहों का उपयोग किया जा रहा है विश्व में, स्पेस और सेटलाइट का महत्व बढ़ते ही जाने वाला है शायद, जीवन इसके बिना अध्वरा हो जाएगा ऐसी स्थिति में, इन सभी उपकरणों की सुरक्षा पुक्ता करना भी उतना ही महत्वपून है आज की एंटी सेटलाइट एसेट मिसाईल भारत की सुरक्षा की दुरुस्ति से और भारत की विकास यात्रा की दुरुस्ति से देश को एक नई मजबूती देगा मैं आज विश्व सबुदाय को भी आस्वस्त करना चाहता हूँ कि हमने जो नई शम्ता प्राप्त की है या किसी के विरुद्ध नहीं है यह तेज गती से आगे बढ़ रहे हिंदुस्तान की रक्षात्मक पहल है भारत हमेशा से ही अंत्रिक्ष में हत्यारों की होड के विरुद्ध रहा है और इस से इस नीती में कोई बढ़लाव नहीं आया है आज का यह परिक्षा किसी भी तरह के आंतरराश्य कानून अथवा संदी समझोतों का उलंगन नहीं करता है हम आधूनिक तक्णिक का उपयोग देश के 130 करोण नागरिकों की सुरक्षा एवं उनके कल्यान के लिए ही करना चाहते हैं इस छेत्र में शांती और सुरक्षा का माहोल बनाने के लिए एक मजबूत भारत का होना आवशक है हमारा सामरिक उदेश शांती बनाए रखना है ना कि युद्ध का माहोल बनाना प्यारे देश वाजियों भारत ने अंतरिक शेत्र में जो काम किया है उसका मूल उदेश भारत की सुरक्षा भारत का आर्थिक विकास और भारत की तकनीकी प्रगती है आज का यह मिशन आज का यह मिशन शक्ति इन सपनों को सुरक्षित करने की और एक एहम कदम है जो इन तीनों स्तंभों की सुरक्षा के लिए आवशक था आज की सभलता को आने वाले समय में एक सुरक्षित राष्ट समर्द राष्ट और शान्ति प्यार राष्ट की और बढ़ते कदम के रुपे देखना चाहिए यह महत्वपुण है कि हम आगे बढ़े और अपने आपको बविशकी चुनवतियों के लिए तैयार करे हमें बविशकी चुनवतियों का सामना करने तथा अपने लोगों के जीवन स्तर में सकारात्मक बढ़लाव लाने के लिए आदुनिक तक्निक को अपना ना ही होगा सभी भारतमासी बविशकी चुनवतियों का सामना आत्म विस्वात से करें और सुरक्षित महसूस करें यही हमारा लक्ष है मुझे अपने लोगों की करमड़ता प्रतिवध्यता समर्पान और योगता पर पूर्ण विश्वास है हमनी संदे एक जुड होकर एक शक्तिशाली खुशाल और सुरक्षित भारत का अंदिर्बान करें मैं ऐसे भारत की परिकल्पना करता हूँ जो अपने समय से दो कदम आगे की सोच सके और चलने की हिम्मत भी जुटा सके सभी देशवास्यों को आज की इस महान उपलब्दी के लिए बहुत-बहुत बधाई बहुत-बहुत छुप कामना हैं और इस पराक्रम को करने वाले सभी मेरे साथ्यों को फिर एक बार अभिननन करता हूँ बहुत-बहुत धन्वाद भारत माता कीजे भारत माता कीजे भारत माता कीजे भारत माता